आप तेलंगाना के बारे में बात कर रहे हैं, तेलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री केसीआर भी कह रहे हैं कि BJP को 200 का नंबर पार करना बहुत मुश्किल है।
नहीं, देखिए, फिर मैं वही बात कहूँगा, मैं किसी पार्टी का ना प्रवक्ता हूँ, ना मुझे किसी नेता के बयान के पक्ष में या विपक्ष में कुछ कहने की ज़रूरत है। मैं अपना आकलन बता रहा हूँ, आपको अच्छा लगे तो आप एक्सेप्ट कीजिए, ना अच्छा लगे तो 4 जून का इंतजार कर लीजिए।
आज तो आप
मैं आपको ये बता रहा हूँ कि नॉर्थ और वेस्ट में सारी टीका टिप्पणी, सारे बहस विवाद के बाद भी मैं भाजपा की सीटें मीनिंगफुली कम होते हुए नहीं देख रहा हूं, और साउथ और ईस्ट के राज्यों में भाजपा का वोट शेयर और सीट दोनों बढ़ता हुआ देख रहा हूं। नेट नेट अगर आप दोनों बातों को जोड़ देंगे तो ये आपको दिखेगा कि जो उनकी सीटें अभी 300 के आसपास हैं उसमें कोई बहुत बड़ा चेंज ना पॉजिटिव साइड में ना नेगेटिव साइड में नहीं देखता हूं। 400 भी नहीं होने वाले हैं, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि वो 200 होने वाले हैं। अगर वो होना है तो नॉर्थ और वेस्ट में उनको 100 सीट हारना है, तो जो लोग भी इस तरह की टीका टिप्पणी कर रहे हैं उनको ये बताना चाहिए कि भाई ये 100 सीट कहाँ से हार रहे हैं वो तो बताओ।
आप आज तेलंगाना में बैठे हैं, तेलंगाना में 17 सीटों में चुनाव होने वाले हैं, आप क्या सोचते हैं?
तेलंगाना में देखिए, मेरे पास कोई ऐसा विशेष क्रिस्टल बॉल नहीं है, बट मैं यहाँ बराबर की लड़ाई देखता हूँ BJP और कांग्रेस के बीच में। दोनों ही पार्टियों को आधा आधा सीट, किसी को दो कम या दो ज़्यादा हो सकता है, लेकिन मैं 6 टू 9 का रेंज रखूंगा। ऐसे मैं नंबर ज़्यादा देता नहीं हूं, लेकिन तेलंगाना में आप भाजपा और कांग्रेस दोनों को 6 से 9 के बीच में रख सकते हैं।
भारत राष्ट्र समिति बीआरएस की भविष्य के बारे में आपका क्या कहना है?
उन मतलब लोकसभा में वो कोई बहुत बड़े प्लेयर के तौर पे अभी शायद उनको कोई नहीं देख रहा है। वो खुद भी अपने आप को लोकसभा में कोई बहुत महत्वपूर्ण प्लेयर के तौर पे नहीं देख रहे हैं, तेलंगाना नहीं देख रहे होंगे, ऐसा मेरा मानना है। लड़ाई यहाँ पर सीधे मैं जो देखता हूँ या दूसरे लोग जो बता रहे हैं वो कांग्रेस वर्सेस BJP है, और दोनों पार्टियों को मैं 6 से 9 के बीच में रखूंगा, किसी को 2 कम या 2 ज़्यादा हो सकता है।
लगातार दो चुनाव में हार के बाद बीआरएस की भविष्य क्या होगी, भविष्य के बारे में क्या सोच?
अब मैं ये नहीं बता सकता हूँ, ये तो बीआरएस और उनकी लीडरशिप उनको तय करना है। देखिए, दो चुनाव लगातार नहीं है, अभी तो पहला चुनाव ही हारे हैं, 10 साल यहाँ पर सत्ता में थे। और दक्षिण के राज्यों में अगर आप देखेंगे, दूसरे राज्यों की रीजनल पार्टियों की स्थिति देखेंगे तो चुनाव हारने के बाद पार्टियों ने, नेताओं ने कमबैक किया है। 5 साल के बाद वो लोग वापस बड़ी मजबूती से आए हैं। तो मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि बीआरएस जैसी मजबूत पार्टी जैसे वो ख़त्म हो गए, लेकिन स्वाभाविक तौर पर 10 साल सत्ता में रहने के बाद अभी हार उनकी हुई है तो थोड़ा समय तो रिकवर करने में लगेगा ही लगेगा।
कितना समय लगेगा, कितने महीने लगेंगे?
नहीं, ये तो डिपेंड करता है कि वो कितनी जल्दी अपनी चीज़ों को सुधारते हैं, जनता से अपने जुड़ाव को फिर से मजबूत करने के लिए कितना प्रयास कर पाते हैं। लेकिन लोकसभा में कोई बहुत बड़ा फैक्टर बीआरएस नहीं है।
केजरीवाल 75 साल वाला सवाल भी आज सामने लाया है। 75 साल होने के बाद मोदी प्रधानमंत्री पद में कैसे?
देखिए, ऐसा है, लोग जब भाषण देते हैं चुनाव के मौसम में तो हर दल, हर नेता अपने हिसाब से बात करता है। अभी आप और हम देख रहे हैं, मोदी जी बता रहे हैं, भाजपा के नेता बता रहे हैं कि अगर इंडिया अलायंस कांग्रेस वाले आ जाएं तो सबका धन वापस लेकर उसका रीडिस्ट्रीब्यूशन होगा। कांग्रेस वाले, इंडिया अलायंस वाले बता रहे हैं कि अगर भाजपा वाले आ गए तो संविधान बदल दिया जाएगा। सबको मालूम है दोनों झूठ बोल रहे हैं, उनको भी मालूम है कि दोनों झूठ बोल रहे हैं। ऐसा कुछ ना कांग्रेस के आने से धन का रीडिस्ट्रीब्यूशन होना है, ना भाजपा के आने से संविधान बदलना है। लेकिन ये तो चुनाव का मौसम है, आप हर लोकतंत्र है, हर, हर आदमी को अपना कहने की स्वतंत्रता है। अब भाजपा का नेता कौन होगा, ये prashant kishor या केजरीवाल या आप तो तय करेंगे नहीं, वो भाजपा वाले सक्षम है तय करने में।
लेकिन इश्यू के बारे में आपका क्या कहना है?
क्या
75 साल will it become an issue after election?
नहीं, मैं वही देखिए, रामायण में एक दोहा है, समर्थ को नहीं दोष गोसाई। <laughs> तो जो सामर्थ्य है, जो रूल 75 का बनाया मोदी जी ने है, तो उनकी इच्छा होगी कि हम पर ना लागू हो तो उन पर ना लागू होगी। रूल बनाना बनाया तो उन्होंने ही है। आज अमित शाह ने <coughs> मतलब अमित शाह ने ठीक कहा कि भाई भाजपा के संविधान में तो ये लिखा नहीं है कि 75 के बाद आप पद पे नहीं रह सकते हैं।
बनाना तोड़ना उनके हाथ में।
ये एक एक तरीके से ऑपरेशनल रूल मोदी जी के आने के बाद 2014 से लोगों ने देखा है। अब समाज के तौर पर आप ये अपेक्षा रख सकते हैं कि भाई जो रूल आपने दूसरे पर लागू किया वो खुद पर भी लागू करेंगे, लेकिन अगर वो न करें तो आप, हम या कोई दूसरा नेता या ये कोई कोई वैधानिक उनकी विवद मतलब परेशानी उनके लिए नहीं है, उनके मन की बात है।
प्रशांत जी, केजरीवाल का जेल से बाहर निकलना इंडिया कंबाइन के लिए कुछ फ़ायदा लाएगी क्या?
नहीं, ऑब्वियसली देखिए, आप किसी भी पार्टी का जो नेता है वो जेल में है, अगर वो बाहर आए हैं तो उन उस कार्य उस पार्टी के कार्यकर्ताओं का, समर्थकों का मनोबल तो जरूर बढ़ेगा। अब कितना फायदा होगा, नहीं कितना फायदा होगा, कितनी चुनाव पर उसका क्या असर पड़ेगा।
लेकिन वोटिंग वोटिंग शेयर में फ़ायदा हो गया।
आम आदमी पार्टी कोई पैन इंडिया चुनाव तो लड़ नहीं रहे हैं वो लोग। पंजाब में चौदह सीटें और सात सीटें दिल, दिल्ली में और एक सीट शायद वो गुजरात में लड़ रहे हैं।
हरियाणा
नहीं, हरियाणा में कोई सीट तो नहीं लड़ रहे हैं वो लोग।
नहीं लड़ रहे, लेकिन इम्पैक्ट दिखाई दे रहा है।
नहीं, मुझे जो लगता है तो जो सीट जो लड़ रहे हैं आठ और चौदह, तो आठ और चौदह बाईस सीट हुआ, तो जो भी फायदा नफ़ा नुकसान चेंज होना है वो तो बाईस पर ही होगा। और इन बाईस में भी जो चौदह सीटें हैं वो पंजाब में है, जहां BJP बहुत बड़ी।
आपका कहने का मतलब है कांग्रेस को कोई फ़ायदा नहीं होगा।
नहीं नहीं, मैं आपको दूसरी बात कह रहा हूं कि आम आदमी पार्टी अगर मान लो अरविंद केजरीवाल आते हैं, आए बाहर और उसका फायदा हुआ पंजाब में उनको, तो नुकसान कांग्रेस को होगा।
ऐसा तो है नहीं, क्योंकि पंजाब में तो अलायंस है नहीं। दिल्ली में ज्वाइंट फायदा हो सकता है, तो BJP को नुकसान दिल्ली में हो सकता है ना। पंजाब में तो लड़ाई आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच में है।
लेकिन केजरीवाल केजरीवाल आज कह रहे हैं कि सारा देश घूमूंगा मैं, दूसरे पार्टीज के लिए भी काम करूंगा, प्रचार करूंगा।
नहीं, वो ठीक है, वो वो वो, वो ठीक है, वो उनका उनकी उनकी सोच है, वो कर सकते हो। लेकिन आप यहाँ बैठे हुए हो यहाँ तेलंगाना में, मान लीजिए कि केजरीवाल जी आते हैं यहाँ आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में, उड़ीसा में कल प्रचार करने, तो आपको लगता है कि उससे वोटिंग सेंटिमेंट या वोटिंग बिहेवियर पे कोई बहुत बड़ा चेंज आएगा? मुझे ऐसा नहीं लगता है। वो चेंज आपको दिल्ली में दिख सकता है, वो चेंज आपको पंजाब में दिख सकता है। मैं आपको बता रहा हूँ कि वो 22 में 14 सीटें ऐसी हैं जहाँ की सीधा मुकाबला कांग्रेस और आप में है, ज़्यादातर सीटों पे, कुछ सीटों पे भाजपा भी है, त्रिकोणीय मुकाबला है। दिल्ली में कुछ फ़ायदा नफ़ा नुकसान उसका हो सकता है।
ఇప్పుడు ఒకసారి తెలంగాణ విషయానికి వద్దాం. తెలంగాణలో ఏ పార్టీ ఎన్ని సీట్లు గెలుచుకోబోతుందో ఒకసారి చూద్దాం. प्रशांत जी, आप तेलंगाना के बारे में बात कर रहे हैं। तेलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री केसीआर भी कह रहे हैं कि BJP को 200 का नंबर पार करना बहुत मुश्किल है।
नहीं, देखिए, फिर मैं वही बात कहूँगा, मैं किसी पार्टी का ना प्रवक्ता हूँ, ना मुझे किसी नेता के बयान के पक्ष में या विपक्ष में कुछ कहने की ज़रूरत है। मैं अपना आकलन बता रहा हूँ। आपको अच्छा लगे तो आप एक्सेप्ट कीजिए, ना अच्छा लगे तो चार जून का इंतजार कर लीजिए।
आज तो आप
मैं आपको ये बता रहा हूँ कि नॉर्थ और वेस्ट में सारी टीका टिप्पणी, सारे बहस विवाद के बाद भी मैं भाजपा की सीटें मीनिंगफुली कम होते हुए नहीं देख रहा हूं। और साउथ और ईस्ट के राज्यों में भाजपा का वोट शेयर और सीट दोनों बढ़ता हुआ देख रहा हूं। नेट नेट अगर आप दोनों बातों को जोड़ देंगे तो ये आपको दिखेगा कि जो उनकी सीटें अभी 300 के आसपास हैं, उसमें कोई बहुत बड़ा चेंज ना पॉजिटिव साइड में ना नेगेटिव साइड में नहीं देखता हूं। 400 भी नहीं होने वाले हैं, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि वो 200 होने वाले हैं। अगर वो होना है तो नॉर्थ और वेस्ट में उनको 100 सीट हारना है। तो जो लोग भी इस तरह की टीका टिप्पणी कर रहे हैं उनको ये बताना चाहिए कि भाई ये 100 सीट कहाँ से हार रहे हैं, वो तो बताओ।
आप आज तेलंगाना में बैठे हैं, तेलंगाना में सत्रह सीटों में चुनाव होने वाले हैं, आप क्या सोचते हैं?
तेलंगाना में देखिए, मेरे पास कोई ऐसा विशेष क्रिस्टल बॉल नहीं है, बट मैं यहाँ बराबर की लड़ाई देखता हूँ BJP और कांग्रेस के बीच में। दोनों ही पार्टियों को आधा आधा सीट, किसी को दो कम या दो ज़्यादा हो सकता है, लेकिन मैं सिक्स टू नाइन का रेंज रखूंगा। ऐसे मैं नंबर ज़्यादा देता नहीं हूँ, लेकिन तेलंगाना में आप भाजपा और कांग्रेस दोनों को छः से नौ के बीच में रख सकते हैं।
भारत राष्ट्र समिति बीआरएस की भविष्य के बारे में आपका क्या कहना है?
उन मतलब लोकसभा में वो कोई बहुत बड़े प्लेयर के तौर पे अभी शायद उनको कोई नहीं देख रहा है। वो खुद भी अपने आप को लोकसभा में कोई बहुत महत्वपूर्ण प्लेयर के तौर पे नहीं देख रहे हैं, तेलंगाना नहीं देख रहे होंगे, ऐसा मेरा मानना है। लड़ाई यहाँ पर सीधे मैं जो देखता हूँ या दूसरे लोग जो बता रहे हैं वो कांग्रेस वर्सेस BJP है, और दोनों पार्टियों को मैं छः से नौ के बीच में रखूँगा, किसी को दो कम या दो ज़्यादा हो सकता है।
लगातार दो चुनाव में हार के बाद बीआरएस की भविष्य क्या होगी, भविष्य के बारे में क्या सोच?
अब मैं ये नहीं बता सकता हूँ, ये तो बीआरएस और उनकी लीडरशिप उनको तय करना है। देखिए, दो चुनाव लगातार नहीं है, अभी तो पहला चुनाव ही हारे हैं, दस साल यहाँ पर सत्ता में थे। और दक्षिण के राज्यों में अगर आप देखेंगे, दूसरे राज्यों की रीजनल पार्टियों की स्थिति देखेंगे तो चुनाव हारने के बाद पार्टियों ने, नेताओं ने कमबैक किया है। पाँच साल के बाद वो लोग वापस बड़ी मजबूती से आए हैं। तो मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि बीआरएस जैसी मजबूत पार्टी जैसे वो ख़त्म हो गए, लेकिन स्वाभाविक तौर पर दस साल सत्ता में रहने के बाद अभी हार उनकी हुई है तो थोड़ा समय तो रिकवर करने में लगेगा ही लगेगा।
कितना समय लगेगा, कितने महीने लगेंगे?
नहीं, ये तो डिपेंड करता है कि वो कितनी जल्दी अपनी चीज़ों को सुधारते हैं, जनता से अपने जुड़ाव को फिर से मजबूत करने के लिए कितना प्रयास कर पाते हैं। लेकिन लोकसभा में कोई बहुत बड़ा फैक्टर बीआरएस नहीं है।
केजरीवाल पचहत्तर साल वाला सवाल भी आज सामने लाया है। पचहत्तर साल होने के बाद मोदी प्रधानमंत्री पद में कैसे?
देखिए, ऐसा है, लोग।